So hey everyone, this is Sakina Ali और कैसे बचा बाटी आप सभी लोग। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Domestic Electric Circuit के बारे में। सो यार Domestic Electric Current क्या होता है ये आज हम लोग जानेंगे। यार इसमें जो सबसे मेन पार्ट है ना, अगर तुम्हारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देखूँ तो वो है हमारा डायग्राम और हमारे कुछ कुछ सर्किट्स, ठीक है। एंड साथ ही साथ आप लोग को सभी चीजें इनको याद रख के चलनी है। तो यार पढ़ने में बहुत मजा आएगा because ये हमारी डेली लाइफ से काफी ज्यादा रिलेट करता है और कुछ कुछ चीजें इसमें से ऐसी भी होगी कि जो तुम लोग ने देखी है, करी भी है। सो बहुत मजा आने वाला है इन टोटल इस टॉपिक में तुम सभी लोग को। चलिए तो बिना किसी देरी के हम लोग इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। सो, आज हम लोग पढ़ने वाले बच्चा पार्टी Domestic Electric Circuit क्या होता है, ठीक है। सो, यार तुम लोग ने सबसे पहली चीज वही बताती हूँ जो तुम लोगों ने देखी है। हम लोगों ने थ्री पिन का प्लग जो आता है वो देखा है, सभी के घरों में होगा, है ना। तो कहाँ कहाँ तुम लोग के कनेक्शन हो गए तो मैं बता देती हूँ। तुम्हारे घर में माइक्रोवेव है, ठीक है, तो उसमें होगा। चलो नहीं भी है, फ्रिज तो हर किसी के घर में होता है, तो थ्री पिन का प्लग तुमने वहां देखा होगा, ठीक है। तो जो बड़े बड़े हैवी अप्लायंसेज आते हैं ना, जो, जो ज्यादा पावर लेते हैं, ठीक है, उन सभी में हमारा थ्री पिन का प्लग लग रहा होता है, ठीक है। तो दीदी ये क्यों बता रहे हो? बताती हूँ बताती हूँ कि ये थ्री पिन प्लग को मैं तुम लोग से क्यों इंट्रोड्यूस करवा रही हूँ। सबसे पहली चीज, हम लोग को यहाँ तीन टाइप के वायर्स पढ़ने होते हैं बच्चा पार्टी, ठीक है। सबसे पहला तुम लोग को पता है वो थ्री पिन प्लग में कुछ इस टाइप से होता है, ठीक है, इस टाइप से होता है ना प्लग। तो इसमें जो पहला वाला होता है ये होता है मेरा अर्थ वायर, ठीक है। सो ये it is my earth wire. तो ये जो अर्थ वायर होता है ये ग्रीन कलर का होता है। दूसरा मेरे पास होता है हमारा एक लाइव वायर और तीसरा होता है मेरे पास एक न्यूट्रल वायर। अच्छा, इन तीनों के कुछ अलग-अलग कलर्स भी है जिसके हिसाब से हम इनको बहुत अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जो मेरे पास अर्थ वायर होता है ना बच्चा पार्टी, हमेशा वो ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। जो मेरे पास होता है लाइव वायर वो हमेशा रेड कलर का होता है, जैसे कि तुम लोग देख सकते हो ये रहा। जो मेरे पास होता है न्यूट्रल वायर वो होता है मेरे पास ब्लैक कलर का। अच्छा, तो मैं बता देती हूँ, ये तुम लोग को बता दिया, ये होता है अर्थ वायर, ठीक है, थ्री पिन प्लग में, एंड then ये और ये कुछ ऐसा होता है। तो इसमें से हमारा एक लाइव वायर होता है एंड then एक हमारा न्यूट्रल वायर हो रहा होता है। अब यार होता क्या है, देखो सबसे पहले हमारे घर में बहुत सारे ऐसे अप्लायंसेस होते हैं कि जिसमें थ्री पिन का प्लग लग रहा होता है। सो इस थ्री पिन के प्लग में जो सबसे पहला रोल होता है, मैं जानती हूँ कि लाइव वायर क्या करता है, ठीक है। सो लाइव वायर की अगर रोल की बात करूँ तो लाइव वायर क्या कर रहा होगा बच्चा पार्टी, लाइव वायर में से करंट फ्लो होता है, ठीक है। जो सर्किट में करंट जा रहा है it is because of live wire, ठीक है। तो एक चीज समझ में आ गई है, लाइव वायर में से करंट फ्लो होता है और उसका कलर रेड होता है। अच्छा, दूसरी चीज ये कि न्यूट्रल वायर, इसका नाम ही कैसा है, न्यूट्रल, ठीक है। तो कुछ टर्मिनोलॉजी पे जाते हैं तो इसमें से करंट बिल्कुल भी फ्लो नहीं हो रहा होता है, तो मतलब तुम ऐसा बोल सकते हो कि I is equals to zero है। जब हमें करंट फ्लो करना होता है वहां हमें एक बहुत तगड़ी चीज की जरूरत होती है। सो, बहुत सारे बच्चों को दिमाग में अभी तक आ गया होगा और नहीं आया है तो मैं बता दूं, that is potential difference.
पोटेंशियल डिफरेंस है तभी हम लोग करंट को फ्लो करवा सकते हैं, ठीक है, गॉट इट, ओके। सो ये क्या करता है, मेरा पोटेंशियल डिफरेंस को मेंटेन करता है या पोटेंशियल डिफरेंस को बनाता है। कौन? कि न्यूट्रल वायर, इसकी बात करें जिसको हम लोग ब्लैक कलर से रिप्रेजेंट करते हैं। ओके जी, तो ये दोनों चीज हम लोग समझ चुके हैं। अब तीसरा जो है ये है अर्थ वायर, जिसको हम लोग को मेनली स्टडी करना है, because इसी पे क्वेश्चन आते हैं कि यार जो अर्थिंग होती है उस मतलब उससे क्या क्या बेनिफिट्स है, अर्थ वायर कैसे कनेक्ट होता है। तो यार सबसे पहली चीज समझते हैं कि ये अर्थ वायर को कैसे कनेक्ट किया जाता है। तो उससे पहले मैं तुम लोग को एक एग्जांपल देती हूँ बच्चा पार्टी के जैसे हमारे घरों में कूलर होते होंगे, आज भी बहुत सारे लोगों के घरों में कूलर होते हैं, वो जो बेसिकली नए ज़माने के कूलर आ रहे हैं उसकी बात मैं बिल्कुल भी नहीं कर रही हूँ। जो पुराने ज़माने के कूलर आते हैं जो रेड कलर का, मेरून कलर का, ब्लू कलर का होता था, वो थोड़े पतले टाइप के आते थे, मेटल टाइप का होता था, उसकी बात कर रही हूँ। अब यार होता क्या है कि जब करंट फ्लो होता है ना किसी भी अप्लायंसेस के लिए, ठीक है, अब उसमें से some amount of current leak हो जाता है। क्या हो जाता है? लीक हो जाता है। और उसी टाइम पर अगर तुमने उस अप्लायंस को टच कर दिया है तो तुमको क्या लग जाएगा? शॉक, झटका, ठीक है। तो इस टाइप का झटका तुम लोग महसूस कर रहे होंगे। इससे ही बचने के लिए और तुम लोग को बचाने के लिए और हम सभी की जिंदगी को सेव करने के लिए यहाँ होती है अर्थिंग। और वो अर्थिंग कैसे होती है क्या, देखो जब भी हमारी ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बन रही होती है, हमारे घर बनता है, तब क्या होता है, जब नींव डलाती है ना तो हम लोग ग्राउंड पर एक थोड़ा सा गड्ढा करते हैं, है ना, और नीचे वायर को एक डाल देते हैं, that is my earth wire, ठीक है, जो कौन से कलर का होता है दीदी, ग्रीन कलर का होता है। और वो अर्थ वायर को कुछ इस तरीके से डालते हैं हम लोग, लाइक this, ठीक है। तो ये कॉपर का अर्थ वायर है जिसको हम लोग नीचे डाल देते हैं, जो कि हमें अर्थिंग से प्रोटेक्ट कर रहा होता है। अब बहुत सारे केसेस है जहाँ पर हमारी अर्थिंग हो रही होती है बच्चा पार्टी। सबसे पहली चीज अगर मैं बताऊँ, चलो एक तो ये एग्जाम्पल हो गया, अब तुम लोग को एक एग्जाम्पल वैसा देती हूँ कि जो तुम लोग ने खुद ने फेस किया होगा। हमारे पास जो अभी भी कंप्यूटर्स होते हैं ना, जो सीपीयू वाले कंप्यूटर्स होते हैं, ठीक है, अगर घरों में नहीं होगा तो स्कूल में तो हम लोग ने डेफिनेटली दीदी देखे ही देखे। उसको बहुत सी बार हम लोग चालू करते हैं ना, तब भी हम लोग को जब करंट कुछ लीक हो जाता है तब हम लोग को झटका लगता है। क्या लगता है? झटका लगने लग जाता है। अगर मैं क्या करूं बच्चा पार्टी, उसमें से एक वायर लेके नीचे अर्थिंग कर दूं तो क्या हो जाएगा, जितना करंट लीक हो रहा है ना वो डायरेक्ट अर्थ में चला जाएगा, ना कि वो अप्लायंस में चला जाएगा, जिससे कि अगर मैंने उस अप्लायंस को तब टच कर लिया तब मुझे झटका लग जाएगा। क्या बोला मैंने, समझ में आया? देखो जब यार सीपीयू में करंट जा रहा होता है, some amount of current leak हो जाता है, ठीक है, तो वो करंट उसी अप्लायंस में रहता है जो करंट लीक हो जाता है। उसी टाइम पर अगर मैंने उस अप्लायंस को टच कर दिया तो मुझे झटका लग जाता है, ठीक है। और इन that case अगर मैंने क्या करा होता, एक वायर को लेके अर्थिंग करी होती, अर्थिंग मतलब क्या कि जमीन के अंदर उस वायर को डाल देना, गाड़ देना, ठीक है, तब वो जो लीक का अमाउंट ऑफ करंट है ना वो डायरेक्ट ग्राउंड में चला जाता, अर्थ में चला जाता। तो दीदी यार यहाँ मेन सवाल ये आता है कि यार अर्थ क्यों लेगा उस करंट को?
अर्थ यार, अर्थ बहुत कैपेबल है कि जितना भी अमाउंट ऑफ करंट है वो सभी चीज को रिसीव कर लेगा, ठीक है। और यहाँ हम लोग शॉक खाने से बच जाते हैं, तो इसीलिए मेनली सभी के घरों में अर्थिंग होती है। अब नेक्स्ट एग्जांपल लेते हैं, हमारे घर के आसपास या तुम लोगों ने सभी जगह इलेक्ट्रिक पोल्स देखे होंगे। ये इलेक्ट्रिक पोल्स में भी क्या होता है यार कि अर्थिंग की जाती है। दो वायर तो हमारे वही होते हैं, एक लाइव वायर होता है, एक न्यूट्रल होता है और एक जो होता है वो अर्थिंग के लिए काम आता है। तो उसमें से भी क्या होता है, जो हमारा एक जो अर्थ वायर होता है वो क्या होता है, ग्राउंड में चला जाता है। तो ग्राउंड में इसीलिए जा रहा है क्योंकि जो लीक कम करंट है, लीक अमाउंट ऑफ जो करंट है वो ग्राउंड में चला जाएगा। एंड ग्राउंड में इतनी क्षमता है, हमारी अर्थ के पास इतनी क्षमता है कि इन्फिनाइट अमाउंट ऑफ करंट को ये एक्सेप्ट कर रहा होता है और हमारी जिंदगी को ये बड़े अच्छे तरीके से बचा रहा होता है। सो अर्थिंग की कुछ नहीं, छोटी सी प्रोसेस होती है कि हमें झटके और शॉक लगाने से ये प्रोटेक्ट कर रहा होता है। तो यार हमेशा जब भी तुम लोग अपने पापा से पूछना या तुम लोग ने नई बिल्डिंग्स को बनते हुए देखा होगा तो इस टाइप से हमारी अर्थिंग हो रही होती है। तो ये कॉपर वायर है, हम लोग क्या करते हैं अर्थ में, मैंने बोला थोड़ा सा हम लोग डीप खड्डा खोद के उसमें अर्थिंग कर देते हैं। तो ये कॉपर वायर को डाल देते हैं, उसमें जब हम लोग अर्थिंग करते हैं तो कुछ चीजें और साथ में डालते हैं, like some amount of salt, कुछ कोल डालते हैं और अर्थिंग ये प्रॉपरली यहाँ होती है। इक्विपमेंट ऑफ अर्थिंग, और ये तुम लोग देख सकते हो इस तरीके से हमारी अर्थिंग हो रही होती है और बेसिकली ये शॉक से हमें बचाती है। तो इस पे अब बात करते हैं कि बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे क्वेश्चन आते हैं। तो अर्थिंग क्या होती है, अर्थिंग किस लिए होती है, हमारे लिए क्या बेनिफिशियल है, तो जो सभी पॉइंट्स अभी मैंने बताया वो तुम लोग को एक्सप्लेन करना है कि अर्थिंग इसलिए ही होती है कि जो हमारा बहुत सारा जो करंट लीक हो रहा होता है किसी भी अप्लायंसेस में से, उससे हम लोग को शॉक ना लग जाए, इसलिए अर्थिंग होती है। और वो जो लीक अमाउंट ऑफ करंट होता है वो डायरेक्ट ग्राउंड में चला जाता है। ग्राउंड में क्यों जाता है? Because ground के पास बहुत ज्यादा क्षमता है, सफिशिएंट अमाउंट है कि वो बहुत ज्यादा इन्फिनाइट अमाउंट का करंट झेल सकता है, इसीलिए ग्राउंड में वो जा रहा है, ठीक है। अब आता क्या है दूसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इसमें कि तुम लोग को बचा बट ये देखो, ये इलेक्ट्रिक पोल है जिसमें से मतलब करंट आ रहा होता है, ठीक है। ये इलेक्ट्रिक मीटर होता है जो हमारे घरों में लगे होते हैं, ये डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स है, ठीक है। Then fuse मैंने इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर में तुम्हें पढ़ाया था। एंड यहाँ हमारे ये आ रहे होते हैं, ये अर्थ वायर है जो ग्रीन कलर का है, ठीक है। देखो ये थ्री पिन दिख रही है, वन टू थ्री, ये बॉक्स में देखो इसी के जैसा बॉक्स है ये, ठीक है। तो एक वायर कौन सा जा रहा है, ये न्यूट्रल वायर जा रहा है और दूसरा मेरे पास एक यहाँ जा रहा है रेड कलर का लाइव वायर। अब तुम लोग से क्या पूछा जाता है, सिंबल्स पूछे जाते हैं। तुमसे ये पूछा जाएगा कि इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का मतलब इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड फ्यूज का जो सिंबल होता है वो बताओ, ठीक है। तुमसे इलेक्ट्रिसिटी मीटर का सिंबल पूछा जाता है तो ये तुम लोग को हमेशा बताना है। डिस्ट्रीब्यूशन बॉक्स का क्या सा सिंबल होता है तो ये वाला तुम लोग को बना कर आना है। और ये वही तुम लोग को वापस से थ्री पिन बना के बताया। ये बेसिकली टू ट्वेंटी वोल्ट्स मतलब लेता है, ठीक है।
सो ये सारी चीजें याद रखना है। तो तुम, मैं तुम लोग को ये बोल रही हूँ कि इसको एक आधी बार या दो बार बना के प्रैक्टिस कर लेना, जिससे कि हम लोग को ये समझ में आ जाए कि इसके सैम्पल्स कैसे रहते हैं। एंड ये लाइव वायर है, न्यूट्रल वायर है और ये अर्थ वायर है। तो बच्चा बड़ी आज की वीडियो में हम लोग ने पढ़ा कि किस तरीके से होती है Domestic Electric Circuit, है ना, और ये वर्क कैसे करते हैं, कितने टाइप्स के वायर इसमें होते हैं और कौन से वायर का क्या फंक्शन हो रहा होता है। डायग्राम अच्छे से याद रखना है, ठीक है, थ्योरी अच्छे से याद रखनी है, किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं वो तुम लोग को बता दिए। तो अब क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बिकॉज इसी तरीके की अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन तुम लोग को आता रहेगा। एक कमेंट कर देना, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर देना, और इसी तरह मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep learning and this is your educator Sakina signing off.